नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के शो ई त आम बात है में, और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। इस शो में हम आपको रोज के सारे रेप केसेस के बारे में बताते हैं, क्योंकि आपको जानना बहुत जरूरी हो गया है कि हमारे देश की महिलाओं का क्या हाल है। तो हाथ में चाय की कप उठा लीजिए और ये सारे केसेस सुनिए। बिहार के पटना में एक महिला के साथ पहले बदमाशों ने रेप किया और फिर चाकू से गोद कर उसकी हत्या कर दी। ये घटना गौड़ीचक थाना इलाके के पास की है। जानकारी के मुताबिक ग्रामीणों की नजर खून से लथपथ महिला पर पड़ी। ग्रामीणों ने बताया कि महिला के पेट और शरीर पर कई जख्मों के निशान थे और महिला अधनग्न अवस्था में थी, जिसको देखकर ये मालूम हो रहा था कि पहले आरोपियों ने महिला के साथ दुष्कर्म किया है और फिर उसे चाकू से गोद गोद कर उसकी हत्या कर दी है और हत्या के बाद शव को वहीं छोड़कर फरार हो गए हैं। गौरीचक थानेदार लाल मुनि दुबे ने बताया कि लड़की के गले में मंगलसूत्र और मांग में सिंदूर दिखने से लग रहा था कि युवती शादीशुदा है। शव को ऐसी हालत में देखकर आसपास के इलाकों में सनसनी फैल गई है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी है। बिहार के खगड़िया जिले में शौच के लिए जा रही युवती के साथ उसके गांव के ही दो युवकों ने गैंग रेप किया। पीड़िता ने बताया कि रात को वो शौच के लिए निकली थी अपने घर से। घर लौटने के दौरान उसके ही गांव के दो युवक रोशन कुमार और सुभाष चौधरी ने उसके साथ गैंग रेप किया। पीड़िता की माने तो दोनों युवक नशे में थे। जब लड़की पुलिस में गई मामला दर्ज कराने तो पुलिस ने इसे छेड़खानी का मामला बताया और छेड़खानी का ही केस दर्ज किया। पीड़िता अपने परिजनों के साथ मिलकर पुलिस अधीक्षक अमितेश कुमार के पास गई और उसके सामने न्याय की गुहार लगाई। मामले में एसपी ने जांच के बाद युवकों के खिलाफ कार्रवाई करने का दावा किया है। बिहार के मुजफ्फरपुर में पहले व्यक्ति ने अपने दोस्त की बीवी को भड़काया, फिर उसकी बेटी के साथ जबरदस्ती की। बच्ची के पिता ने बताया कि वो म्यूचुअल फंड निवेश कराने वाले एक फर्म में काम करते हैं। 2010 में उनकी शादी मोतीपुर में रहने वाली एक युवती से हुई थी। उन दोनों के दो बच्चे हैं। आरोपी उनके ही गांव का है। दोनों लोगों ने साथ में ही शिक्षा विभाग में नौकरी के लिए आवेदन दिया था। इस वजह से आरोपी का आना जाना था उनके घर पर। पहले तो आरोपी ने अपनी बातों में उसकी पत्नी को फंसाया, जिसके बाद पति पत्नी के बीच झगड़ा होने लगा। फिर पत्नी बच्चों के साथ घर छोड़कर चली गई। पत्नी कहीं अलग रहने लगी, जहां पर आरोपी भी आता जाता था। उसकी पत्नी एक शिक्षक है, तो उसकी गैर मौजूदगी में आरोपी ने उसकी बेटी के साथ गलत किया। एक दिन आरोपी बच्ची के साथ जबरदस्ती कर रहा था। बच्ची वहां से किसी तरह भाग निकली और अपने पिता के पास पहुंच गई और रोते रोते उसने अपने पिता को पूरी घटना बताई और कहा कि मम्मी के साथ नहीं रहेंगे क्योंकि रंजीत अंकल मेरे साथ गलत करते हैं। आरोपी का नाम रंजीत है। बच्ची की बात सुनकर पिता बच्ची को लेकर काजी मोहम्मदपुर थाना पहुंचा। पटना में एक लड़की के साथ लड़कों ने जबरदस्ती की। वो लड़की अपनी मां के साथ शौच के लिए जा रही थी। इसी दौरान गांव के ही दो लड़कों ने उसे छेड़ना शुरू कर दिया और जबरदस्ती करना शुरू कर दिया। मां ने जब देखा कि उसके सामने उसकी बेटी के साथ गलत हो रहा है तो वो चिल्लाने लगी, जिसके बाद दोनों युवक वहां से फरार हो गए। धनरुआ थाना प्रभारी राजू कुमार ने बताया कि मामला दर्ज कर पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है।
कोटा में एक पति ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपनी पत्नी के साथ गैंग रेप किया। पीड़िता ने बताया कि वो बूंदी की रहने वाली है और उसका पति महावीर नगर में रहता है। 2016 में धोखेबाजी से युवक ने महिला के साथ शादी कर ली थी। शादी के बाद महिला को यह भी पता चला कि युवक की पहले से ही एक पत्नी है और एक छह साल का बच्चा भी है, जिससे दोनों में विवाद भी शुरू हो गया था। महिला ने बताया कि वो नवंबर 2020 में कोटा आ गई थी। वो एक दिन फ्लाईओवर के नीचे खड़ी थी। इसी बीच उसका पति वहां कार से आया और उसे कार के अंदर बैठा लिया। उसके साथ कार में पहले से ही दो व्यक्ति मौजूद थे और महिला को धमकी देते हुए कहा कि एक दोस्त वकील है और दूसरा मजिस्ट्रेट है, तो मामले को खत्म कर दो। तीनों ने कार में बैठाकर महिला के साथ छेड़खानी शुरू की, जिससे महिला चिल्लाने लगी। चिल्लाने की वजह से पति ने म्यूजिक टेप की आवाज तेज कर दी। वो तीनों आरोपी करीबन दो घंटे तक उसे कार में लेकर शहर के इधर उधर घूमते रहे। फिर बाद में वे लोग उसे एक होटल में ले गए। उन्होंने वहां दो कमरा पहले से ही बुक कर रखा था। आरोपियों ने महिला को एक कमरे में बंद कर दिया। फिर वो लोग दूसरे कमरे में चले गए। कुछ देर बाद तीनों महिला के कमरे में नशे में आए और महिला को पहले जबरदस्ती शराब पिलाई, फिर तीनों ने मिलकर महिला के साथ गैंग रेप किया। वारदात के बाद पीड़िता कुछ दिन तक तो चुप रही, लेकिन हिम्मत करके वो पुलिस के पास गई, जहां पुलिस ने उसके पति को बुलाया और समझाकर मामला रफा दफा करने को कहा, जिसके बाद पीड़िता सिटी एएसपी के पास गई, जिसके बाद आरोपी पति सहित अन्य के खिलाफ मामला दर्ज कर दिया गया है। अब आप चाय की कप नीचे रख सकते हैं और वापस अपने काम पर जा सकते हैं। हाँ, पर हमारा मकसद ये नहीं है। हमारा मकसद है आपके दिमाग में बात डालना कि हमारे देश की महिलाओं के साथ क्या हो रहा है। आगे इस शो में हम आपको रोज के सारे रेप केसेस के बारे में बताएंगे। इसी के साथ देखते रहिए ई त आम बात है। हमें YouTube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहे तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पर डोनेशन दें। धन्यवाद।